नमस्कार, सनातन विचार में आपका स्वागत है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें आज जिस पुस्तक पर हम चर्चा कर रहे हैं, वह चोखंबा सुर्भारती प्रकाशन मारानसी द्वारा प्रकाशित, शांडेल्य भक्ती सूत्र, शांडेल्य भक्ती दर्शन, पर श्री नारायन तीर्थ विरचित, भक्ती चंद्र का संस्कृत टीका, एवं हिंदी टीका सहित जैसा पुस्तक के कबर पेच पर लिखा है, भक्ती चंद्र का संस्कृत एवं हिंदी टीका सहित, तो इस पुस्तक में भक्ती चंद्र का जो टीका है, उसका अक्षर्ष अनुवाद नहीं दिया गया है, लेकिन जैसा मेरी समझ में आया है, उसी पर आधारित, एक संशिप् जो कि भक्ती चंद्र का पर ही अधारित है, ना कि भक्ती चंद्र का का अनुवाद है, यो हिंदी टीका कार है, वो श्री योगेश्वर है, हाड़ बाउंड पुस्तक है यह, पुस्तक का मूल्य तीन सो रुपय है, मैंने ओनलाइन मंगवाया था, चुकि हाड़ बाउंड ह तो मूलिय कुछ आधिक है, पेपर बैक शायद उपलब्ध नहीं था, 20 प्रतिशत का डिस्काउंट मिला था जॉकामबा की वेब साइट से, कुल प्रिष्ठ इसमें 22 प्रिष्ठों में भूमी का इत्यादी है, विशय सूची वगेरा, कवर पेज, और 174 प्रिष्ठों में भक्ती चंद्रिका टीका और श्री योगेश्वर कृत भक्ती चंद्रिका पर आधारित हिंदी टीका है, शांडेले भक्ती शूत्र का यहां एक परिचय दिया गया है, जिसमें प्रारंब्र में वो महर्शी शांडेले की वन्ष परंपरा से के बारे में बता रहे हैं, महर्शी शांडेल का जन्म प्रजापती कश्यप जी की वंश्परंपरा में हुआ, यहां आगे लिखते हैं, प्रजापती कश्यप के बारे में कि उस्तपस्या में उन्हें वत्सर और असित नाम के दो पुत्र हुए, और फिर आगे असित की एक परना नाम की पत्नी जो हिमाल और फिर इन देवल ने, इनके पुत्र थे, महर्शी शांडेले। इन्ही महभाग देवल के पुत्र रूप में भगवान श्री किष्ण और उनकी परम आहलादनी शक्ती भग्वती राधारानी की अनन्य भक्त महर्शी शांडेले का जन्म हुआ। मर्शी शांडेले दिर्ग जी भी मुनी हुए है, उनका जन्म सत्ययुग में हुआ, परंतु उनका विवरन त्रेता और द्वापर में ही प्राप्त होता है, त्रेता में उनका वर्णन भगवान श्री राम के पूरवज सुरिवन शी राजा दिलिप के पुरोहित के रूप मे मिलता है, द्वापर में ही शरसाईया पर पड़े भीश्म पिताहमा से उनके मिलने जाने का वर्णन मिलता है, महमुनी गर्क और कॉंडिन ये को उनकी द्वारा दिक्छा देने का भी विवरन प्राप्त होता है, मर्शी शांडेले मुख्य रूप से धर्म शास्त्र भक्ति के आचारे के रूप में प्रसद्ध है, तीन रचनाय इनके नाम से उपलब्ध हैं भी, शांडेले संहिता, शांडेले स्पृति और शांडेले भक्ति सूत्र, नामक उनके ग्रत प्राप्त होते हैं, शांडेले भक्ति सूत्र से नाम से विरचित उनके 100 भक्ति सूत्र प्र जो उनके पिताश्री के नाम से है, महर्षी शांडेले और उनका भक्ति भाव, ये जो सभेडिंग है, इसके अंतरगत मुख्यता, शांडेले सुमृति और सांडेले संहिता, से में जो भक्ति सम्मंधित, जो भी चीजे आई है, उनको यहां उध्रित किया गया है, महर्षी शांडेले भक्ति के महान आचार और प्रम भागवत थे, उनके अनसवार भगवान तो भक्ति के भक्ति भाव और प्रेम के भूखे है, उन्हें लौकिक वस्तो की क्या हो शक्ता, यदि कोई भी उपचार भक्त के पास ना हो, तो वह भक्ति पुर्ण पवित्र अंतर पास सकते हैं, अथा भगवान ने उन्हें उन्हीं रूप में दर्शन दिये थे, उनके दारा वर्दित भगवान प्रेश्ण का ध्यान अत्यन्त भक्ति भावपूर्ण है, यहां पर वह ध्यान दिया गया मूल संक्रित में, भक्ति ततो मिवान शाह महर्ची शांडेली के परिपेश्व में, तो महर्ची शांडेली ने अपनी संहिता में, भक्ति सूत्र में नहीं, शांडेली संहिता में, भक्ति के उदभव विकास, उसके भेद और प्रकार, आधी पर विस्तार से वर्दन किया, जिस प्रकार श्री राम चंद मानस में, श्री राम चंद जी ने उनके मंत्र का जब, उनकी स्तुति, उनके निमित हवन, ध्यान, नामसंकीरतन, सेवा, उनके शंख, चक्र, गदा, आदी, चिन्हों का धारन, तथा उनका आराधर, यह नवधा बक्ति है। फिर सगुन और निर्गुन भक्ति के विशे में महर्शी शांडेले क्या कहते हैं। निश शंशे आत्मिका होती है, तब निर्गुन कहलाती है। सगुना भक्ति साधन स्वरूप होती हैं, निर्गुना भक्ति में साधक सिध्धा वस्था को प्राप्त होता है। आगे फिर भक्ति रूपी सूत्र से जीव को परमात्मा से बानने के लिए परमकारोनिक मुनिवरों ने फिर कुछ मुनियों के नाम है। भक्ति की शैष्था का विविनल प्रकार से प्रतिपादन किया। इन में से देवर्शी नारद और महर्शी शांडेली परणित भक्ति सूत है। जिन पर अभी हमने इस शुन्खला में पुस्तके देखी है। इन भक्ति सूत्रों से बहुत ही सरल भाषा और अर्थ गाम भीर के साथ भक्ति के तत्व और इससे इश्वर की प्राप्ति को समझाया गया है। फिर थोड़ा बहुत विवरण दिया गया है, नारद भक्ती सूत्र में 84 सूत्र है, शांडेले विरचत भक्ती सूत्र में 100 सूत्र है, तीन अध्याय और पते एक अध्याय में 2 आहनिक है, आगे लिख रहे हैं देवर्शी नारद ने अपने भक्ती सूत्र में एक सूत्र में का उलेख करते हुए कहा है और था सांडेल ही रिशी मत में आत्मरिती के अविरोधी विशे में अनुराग होना ही बक्ति है इससे प्रकट होता है कि नारद भक्ती सूतर का प्रहणी शांडेल भक्ती सूतर के बाद हुआ उसके अलावा इन्होंने अन्य प्रामान दिये हैं जिसके आधार पर ये कहा जा सके कि नारद भक्ति शूतर का जो प्रनेयन है वो शांडेली भक्ति शूतर के बाद हुआ महारशी शांडेली ने इन सूतरों को वेद सम्मत तो कहाई है साथी पुराणों और इतिहास ग्रंतों के सम्मत भी बताया है यह ग्रंत शूमत भागवत के अनुसार है इसमर पिथु धुरुव प्रहलाद अंबरी शारी महा भागवतों के नाम एक ही सूतर में दिया गया है भगवान के सर्वोपरी गुन को बताते हैं महरशी शांडेली कहते हैं कि करुणा भगवान का मुख्य गुन है अब यहां से शांडेली भक्ती सूतर के टिकाकार और नारायन तीर्थ इनके उपर चर्चा है शांडेल भक्ती सूत्रों पर एक टीका दतिया के पितामबर पीट के पीठादीश्वर स्वामी जी की भी प्राप्त होती है पितापरा पीट दतिया की एक पुस्तक ईश्वर गीताप चैनल पर वीडियो प्लब्ध है अपने अगर हो नहीं देखी तो देख सकते हैं बहुत अच्छी पुस्तक है वो भी श्वापनेश्वर क्रिप टीका ये दुपी भक्ती चंद्रिका से लगुतर है भक्ती चंद्रिका से छोटी है भक्ती चंद्रिका टीका काफी वरिहद है पर दो सीमित सब्दों में भी वह सूत्रों के रहस्य को सुपष्ट बोध कराती है। अपनेश्वर अपनी ठीका के प्रादम निम्न मांगलित श्लोक से करते हैं। भक्ति जंद्रिकार ठीका के प्रणिता श्री नारायन तीर्थ सत्रवी शदापदी के विद्वान हैं। ये काशी के विद्वान सन्यासियों की परंपरा में आते हैं। इनके जन्म जन्मस्थान और मातापिता के विशे में कोई प्रामानी जनकरी नहीं मिल पाती। उनके गरंथों का अनुशी लेन करने से हैं ज्यात होता है कि इनके वासुदेव तीर्थ और रांद गोविंद तीर्थ नाम के दो गुरु थे और इनके शिश्य का नाम ब्रह्मानंद सरसुती था फिरनोसी गरंथों की रचना की है उसका यहां विववर्ण दिया गया है तेरा गरंथ है और यहां प्रेलिस्ट में देही है है तो वीडियो प्लब देट है चैनल पर योग सुरूत वित्री पर गुड आर्थ ज्योतनी का टीका भक्ति अधीकरण माला और शांडे लिकृत भक्ति सूत्र की भक्ति चद्र का टीका जोर्ण तो गरिएगा भक्ति जद्र का अधीकष्ण करते वह टीका कर नारायन ती इथने अपने प्रेमाभुति के लिए सनक आदीगन जिनका गुनगान करते रहते हैं वेदों में जो विराजमान है सत्य ग्यान सुख रूपन कृष्ण नाम वाले परमात्मा को मैं नमश्कार करता है फिर हिंदी में काफी विश्यान कर्मनिका दी गई है जो कि भाष्य में जो भी विशय विचर्चा की गई है उसके अनुसार है यहां से पुस्तक प्रारम हो रही है, प्रिंट की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही स्पष्ट है, साफ है, ऐसा कोई प्रिंटिनिंग का मझे इशू नहीं दिखा, एक आज जगा प्रिंट थोड़ा सा हलका हुआ है, लेकिन उससे पढ़ने में कोई समस्या नहीं ह यहां से यह मंगलाचरन से और श्री नारायनती रित की इंट्रोड़क्शन से पुस्तक प्रारम हो रही है, प्रथम शांडेले सुत्र यहां है, जो बोल्ड में दिया गया है, एक संख्या के साथ अधतो भक्ति जिग्यासा, फिर यह नॉर्मल फॉन्ट में श्री नारायनत प्रिष्ट संख्या चार से प्रारम हो रही है, और डेहें, प्रिष्ट संख्या, इन्होंने बहुत ही प्रामान शिल माघवत से पुरामान से वेदों से बहुत सारे प्रामान उद्रिट किया है, प्रिष्ट ոंख्या 10 तक 49 इवल हो सूत्र संख्या 2 की ब्याक्या है, हलाकि ये एक, आप इसको exception, outlier कह सकते हैं, इतनी बड़ी-बड़ी वैख्याए हर सूत्र की नहीं है, एक आद और सूत्र है जिनकी 10-12 प्रिष्टों में है वैख्याए वगर इतनी बड़ी अन्य सूत्रों की नहीं है, फिर नीचे हिंदी में देख सकते हैं, संछेप में एक तरह से सार जो है, वह प्रस्तुत कर दिया गया है, यहाँ पर भक्ति और ज्यान के संदर्भ में, भक्ति चद्रिका में के आधार पर जो हिंदी की टीका है, उसमें क्या लिखा गया है, वो मैं कुछ अंज आपको पढ़के सुना दू, जिस ग्यान से वस्तु का परिचय र ब्रह्म स्वरूप ज्यान है, वो साध्य ग्यान है, यही ग्यान स्वरूप ब्रह्म है, जिस भक्ति से सास्त्र आदी को पढ़ने में, और देव पूजन आदी में प्रवर्ति होती है, और जिस भक्ति से ग्यान को पाने के अभिलाशा उत्पन होती है, उसको साधन भक्ति या गौनी भक्ति कहते हैं. तथा ग्यान योग आधी के द्वारा भगवान का साक्षातकार होकर मुक्ति को पाने पर भगवान की खृपाद इस्ट्री से सिध्धात्मा को तर्मए होने के समय जिस पृती का सच्चार होता है उसका नाम पराभक्ति या साध्य वक्ति है बहुत से लोग ग्यान बड़ा है या भक्ति बड़ी है इस बात को लेकर वितर्णा किया करते हैं हमारा सिध्धार्त यह है कि साधन ग्यान से साध्य वक्ति की प्राप्ति होती है और साधन भक्ति से साध्य ग्यान की प्राप्ति होती है अवस्था के भेद से दोनों ही का लागा हो गौरव है वास्तव में साध्य ग्यान और पराभक्ति में भेद नहीं है बरफ और बरफ गला जल जैसे अभिन है साध्य ग्यान बरफ और पराभक्ति बरफ गला जल ठीक उ जुची के भेच से कोई बर्फ के टुकडे को मुख में रखकर खाना अच्छा मानता है किसी को जल में बर्फ को गला कर खाना अच्छा लगता है उसी प्रकार से अब जैसे देखी यहां पर दोनों ही भक्ति चंद्रिका भी लग हुए और हिंदी टिका तो अधिकतर स्थारो पर लग हुई है तो देखी यहां जो श्लोक उद्रित किया गया है वही श्लोक इस जगह भी उद्रित किया गया है भक्ति चंद्रिका में जो श्लोक और एक्जामपल्स उद्रित किया गया है अनगरंथों से उनको अलग से ऐसे दिया गया है यहां पर फ्लो में ही वो श्ल और उससे अधिक हिंदी की व्याख्या नहीं दी गई है। किसी निर्धन से उतने उपाय नहीं हो सकते। पर तो यदि वो अपनी शक्ति के नसार दरिद्रों के दुख मोचंका उपाय करें, तो उसके रहे वही परियाप्त है। धनी 100 मुद्रा देकर जो फल पाता है, दरिद एक कॉड़ी देकर उससे अधिक फल पासकता है। कोई 100 सा फूल चढ़ा कर पुजा करता है, तो कोई फूल ना पाकर केवल जल ही चढ़ा देता है। सारिया है कि भगवाद की और को लक्षे होना चाहिए, जो कुछ भी करो भगवाद को अरपर कर दो, वही सब कुछ है। इस थान पर देखें, जैसे इस प्रकार से थोड़ा सा एक जगह पे, एक आज जगह पे प्रिंट जो है वो हलका हुआ है, स्याही हलकी हुई है। नहीं तो ऐसे अरने कोई छपाई वगरा में समस्या नहीं है। तो मूल है इसमें भक्ति चंद्रिका का संस्क्रित और उसी पर आधारित, उसी से संबध स्वतंत्र हिंदी की टीका है। स्वतंत्र मतलब कहने का अर्थ यह है कि उसका अनुवाद नहीं है, बाकि उस पर ही अधारित हिंदी की टीका है। तो प्रिष्ट संख्या 174 पर ये पुस्तक समाप्थ हो जाती है। ये थी कुछ जानकारी चो खंबा सुर्भारती प्रकाशन दौरा प्रकाशित शांडेल भक्ती सूत्र पर नारायन तीर्थ विरचत भक्ती चंद्रिका संस्क्रित एवं हिंदी टीका के बारे में। वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडि थारे में।